नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की खबर जुड़ी हुई आ रही है राहुल गांधी से। जी हां, Congress के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी की याचिका 4 अगस्त को अब जो है इस केस में अगली सुनवाई होगी। जी हां, आज ही फैसले की उम्मीद थी यहां पर राहुल गांधी को Modi सरनेम केस में, लेकिन उस उम्मीद पर पानी फिर गया है और अब इंतजार करना होगा राहुल गांधी को 4 अगस्त तक का। यहां पर अगर बात की जाए तो Modi सरनेम ये पूरा मामला है। इस मामले में आज अगर बात की जाए यानी कि 21 जुलाई का बेसब्री से इंतजार था कि राहुल गांधी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी और सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने शिकायतकर्ता पूर्णेश Modi को नोटिस जारी कर उन्हें 10 दिनों के अंदर जो है जवाब देने का फैसला दिया है कि 10 दिनों के अंदर जो है जवाब दिया जाए, इसके लिए कहा गया है। और इस मामले पर अब अगली सुनवाई 4 अगस्त 2023 को होगी। आपको बता दें कि राहुल गांधी की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक सिंघवी ने 18 जुलाई को मामले का उल्लेख किया था और साथ ही साथ याचिका पर तत्काल यानी कि तुरंत जो है सुनवाई का अनुरोध किया था, जिसके बाद chief justice of India D Y Chandrachud की अगुवाई वाली पीठ याचिका पर सुनवाई के लिए सहमत हो गई थी कि तुरंत जो है इस पर सुनवाई की जाएगी। यूं आम लोगों को तो कितने महीनों का इंतजार करना पड़ता है। वहीं राहुल गांधी ने अपनी याचिका में कहा है कि यदि 7 जुलाई के आदेश पर रोक नहीं लगाई गई तो इससे स्वतंत्र भाषण, स्वतंत्र अभिव्यक्ति, स्वतंत्र विचार और स्वतंत्र वक्तव्य का दम घुट जाएगा। ये कहा गया राहुल गांधी की तरफ से उसमें याचिका में। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट Modi सरनेम मामले में 7 जुलाई को जो है गुजरात हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो है वो सुनवाई कर रही है, क्योंकि गुजरात कोर्ट ने राहुल गांधी मानहानि मामले में यानी कि जो राहुल गांधी defamation case है उसमें 2 साल की सजा जो है राहुल गांधी को सुनाई थी। वहीं गुजरात हाई कोर्ट ने मानहानि मामले में राहुल गांधी की दोष सिद्धि पर रोक लगाए जाने का अनुरोध करने वाली जो याचिका थी उस याचिका को खारिज कर दिया था। जो याचिका लेकर के गए थे गुजरात हाई कोर्ट में राहुल गांधी, उस याचिका को खारिज कर दिया था। वहीं राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया कि वो भी आपको बता दें, अपनी जो याचिका दी राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट में, उस याचिका में कहा गया कि यदि उच्च न्यायालय के फैसले पर रोक नहीं लगाई गई, यानी गुजरात हाई कोर्ट के फैसले पर रोक नहीं लगाई गई, तो ये लोकतांत्रिक संस्थानों का बार-बार जो है उसको कमजोर करेगा। वहीं आगे उन्होंने कहा कि इसके परिणाम स्वरूप लोकतंत्र का दम घुट जाएगा।
आगे कहा कि जो भारत के राजनीतिक माहौल और भविष्य के लिए गंभीर रूप से हानिकारक होगा। सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई याचिका में कहा गया कि अगर याचिकाकर्ता को राहत नहीं दी गई तो वह अपने करियर के आठ साल गंवा देंगे। देखिए, यहाँ सच्चाई इस लाइन में छुपी हुई है, जो वो याचिका दी गई थी कि अगर यहाँ पर राहत नहीं मिली तो राहुल गांधी का आठ साल का जो यहाँ पर पिछला करियर रहा है, आठ साल की जो मेहनत रही है, वो यहाँ पर गंवा देंगे। लेकिन जो यहाँ पर उन्होंने भाषण दिया था, उसमें सबको घसीटने का प्रयास किया था, उसको लेकर के बिल्कुल भी खेद नहीं है इनको। यह कहा गया कि Wayanad के लोगों का नुकसान हो जाएगा। अपनी याचिका में उन्होंने कहा कि वह एक लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं और मानहानि के मामूली आधार पर, ध्यान दीजिएगा क्या कहा गया, मानहानि के मामूली आधार पर उन्हें सजा देने से निर्वाचन क्षेत्र के लोगों को संसद में आवाज उठाने और देश के लोकतांत्रिक शासन में भाग लेने से रोका गया। यानी कि आप गलती करेंगे, दोषी पाए जाएँगे, माफी नहीं मांगेंगे और उसके बाद आकर के बोलेंगे देखो मैं तो चुना हुआ यहाँ पर जो है सांसद हूँ, कैसे जो है यहाँ पर मेरी आवाज को दबाया जा सकता है। लेकिन जो गलती करेंगे उसमें दोषी पाए जाएँगे, उसके लिए कुछ नहीं कहेंगे। दरअसल राहुल गांधी ने 13 अप्रैल 2019 को कर्नाटक के कोलार में एक चुनावी रैली के दौरान टिप्पणी की थी कि सभी चोरों का समान उपनाम Modi ही क्यों होता है, यह टिप्पणी की गई थी। और इस टिप्पणी को लेकर गुजरात सरकार के पूर्व मंत्री पूर्णेश Modi ने राहुल गांधी के खिलाफ 2019 में आपराधिक मानहानि का मामला दर्ज कराया था, क्योंकि वो भी Modi हैं और इसमें जैसा कहा गया था। और इस मामले में सूरत की मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अदालत ने इसी साल 23 मार्च को राहुल गांधी को भारतीय दंड संहिता की धाराओं 499 और 500 आपराधिक मानहानि के तहत दोषी ठहराते हुए दो साल जेल की सजा सुनाई थी। मामले में फैसला आने के बाद राहुल गांधी को जन प्रतिनिधित्व अधिनियम के प्रावधानों के तहत जो है संसद की सदस्यता से अयोग्य घोषित कर दिया गया था। राहुल गांधी 2019 में केरल के Wayanad से लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे, अमेठी से वो हार गए थे। सूरत की मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अदालत के इस फैसले के बाद Congress नेता को जो है, जैसे हमने आपको बताया, जो भी अधिनियम के प्रावधान है उसके तहत जो है संसद की सदस्यता से 24 मार्च 2023 को अयोग्य ठहरा दिया गया था। यदि दोष सिद्धि पर रोक लग जाती तो इससे राहुल गांधी की जो संसद सदस्यता है वो बहाल होने का रास्ता साफ हो जाएगा। इसी को लेकर के वो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं और हाई कोर्ट ने इस मामले में दोष सिद्धि पर रोक संबंधी जो है राहुल गांधी की याचिका पहले ही खारिज कर दी और खारिज करते हुए 7 जुलाई को कहा था कि राजनीति में शुचिता अब समय की मांग है। न्यायमूर्ति हेमंत ने याचिका खारिज करते हुए उस समय जो टिप्पणी भी की थी कि जनप्रतिनिधियों को स्वच्छ छवि का व्यक्ति होना चाहिए, बार-बार वो गलती दोहराते हैं। इसके अलावा अगर राहुल गांधी अपने बयान पर खेद जता देते तो भी उनकी सदस्यता बरकरार रहती, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला यहां पर। बहरहाल अब ये जो पूरा मामला चल रहा है, उम्मीद थी आज कुछ आएगा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, नहीं आया। दूसरी तरफ अगर बात किए तो ये राहुल गांधी मानहानि मामले में Congress नेता खुद यानी कि राहुल गांधी की ओर से सुप्रीम कोर्ट में जो अपील की गई, इसके खिलाफ जो है शिकायतकर्ता और इस समय भारतीय जनता पार्टी के गुजरात में विधानसभा में विधायक पूर्णेश Modi ने भी एक कैविएट जो है अपील दायर की है, कैविएट अपील दायर की है। और अपने कैविएट में पूर्णेश Modi ने कहा है कि इस मामले में उनकी भी दलील सुनी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि मानहानि मामले में वो भी सुप्रीम कोर्ट में अपना पक्ष जो है रखना चाहते हैं, क्योंकि केस जो है वो सबसे जुड़ा हुआ है। आपको फिर से बता दें कि राहुल गांधी ने ये जो भाषण दिया था ये 13 अप्रैल 2019 का है, कर्नाटक का है। कोलार में चुनावी रैली चल रही थी, जनसभा चल रही थी, उसी में कहा गया था कि सभी चोरों का समान उपनाम Modi ही क्यों होता है। और इससे टिप्पणी को लेकर ही जो है ये गुजरात सरकार के पूर्व मंत्री BJP नेता पूर्णेश Modi, उन्होंने जो है इसमें आपराधिक मानहानि का मामला जो है 2019 में ही दर्ज करा लिया था, जिसका फैसला अभी जो है आया था मार्च 2023 में। बहरहाल अब ये जो पूरा मुद्दा चल रहा है राहुल गांधी की तरफ से ये Modi सरनेम केस को लेकर के, और जो कहा भी गया था गुजरात हाईकोर्ट की तरफ से कि ये गलती से नहीं हुआ है, साथ में बार-बार कितनी ऐसी एग्जाम्पल्स है जहां पर राहुल गांधी इस तरह की चीजें करते हैं। वीर सावरकर के पोते ने भी यहां पर राहुल गांधी के खिलाफ यही मानहानि का मामला जो है उसको लेकर के कंप्लेन की है। आदतन इस तरह की चीजें राहुल गांधी की तरफ से की जाती है और विवादित भाषणों में वो हमेशा रहते हैं। बहरहाल अब इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।